पुर्वी गोयानी बहुत ही ज्यादा मैसी मतलब बहुत ही ज्यादा डर्टी था तो टुदेश वी आ गोइंग तो लर्न अबाउट क्वेश्चन आंसर और कॉरेक्ट सेंटेंश इस ओके ट्रेडी वन हमारा जो फॉर्स्ट है उसमें क्या लिखा है सिसके कनेक्ट ही ए इन दोनों का मतलब थोड़ा थोड़ा सीम होता है और थोड़ा थोड़ा डिफ्रेंट होता है चो Michael mouse था वो mouse hole में रहता था लेकिन first में किस के साथ रहता था वो दूसरे mouse के साथ रहता था और second में आपको कहा है कि cats के साथ रहता थो So now you have to decide कि वो mouse के साथ रहता था कि cat के साथ तो we all know the answers मतलब mouse के साथ रहता था cat के साथ mouse कभी एक hole में नहीं रहते है लेट स्मोर तु दे नेक्स पॉइंट B. Michael never put his dishes in the washing machine इसका मतलब है कि Michael जो अपने खाने के बाद चो dishes होते है वो कभी भी washing machine में नहीं डालता है Michael never put his dishes in sink which means खाने के बाद Michael dishes होती है हमारी dirty वाली वो sink में नहीं रखता है तो हम खाने के बाद usually dishes कहां पे रखते washing machine और sink basin में तो obviously answer आएगा sink Now C. Michael had to leave his home as he was messy Michael had to leave his home as he grew old यहाँ पर आपको दो दिये गए है तो first में आपको ऐसा कहा गया है कि Michael ने अपना घर इसलिए छोड़ा क्योंकि वो messy था which means वो गंदा था या फिर Michael had to leave his home मतलब उसने इसलिए अपना घर छोड़ा because he grew old मतलब वो भी बहुत ही छोटा था इसलिए उसलिए अपना घर छोड़ दिया मार्टिन माउस तो आप बोलो answer क्या आएगा वो छोटा था इसलिए चोड़ दिया और फिर गंदा था गंदा था इसलिए उसने अपना घर छोड़ दिया यह फिर मार्टिन ने कहा था कि चल माइकल आजा हम दोनों साथ में रहेंगे no मार्टिन माउस ने भी क्या कहा था मार्टिन माउस ने कहा था you are true मैसी तुम बहुत ही ज्यादा गंदे हो इसलिए मैं तुम्हें मेरे घर पे नहीं ड़के जाऊंगा तो फरस्ट में क्या आए and messy मतलब माइकल को रियलाइज हो चुका था कि मैं बहुत ही जादा गंदा हूँ इससे बैटर है कि मैं थोड़ा सा अच्छा बन जाओ राइट लाइक नीट एंड टाइडी बनने से बहुत ही अच्छा होगा मेरा माइकल रियलाइज दैट इस मॉच बैटर तुबी स्लूपी एंड मैसी दैन तुबी नीट एंड टाइड या फिर माइकल को ऐसा लगा था मैकल रियलाइज कि मैं तो खामखा ही अच्छा बन रहा हूं मैं तो गंदा ही ठीक हूं क्योंकि वो गंदा रहता वो मैसी रहता तो उसको कोई अपने साथ घर में रखता नो कोई नहीं ही रखता इसले माइकल को रियलाइज हो चुका था कि मैं गंदा हूं इससे वैटर है कि मैं नीट एंड आइडी बन जाओ इससे मुझे सब प्यार भी करेंगे और मुझे सब अपने साथ अपने घर में भी रखेंगे उके सुनाव लेट्स नेक्स पॉइंट और नेक्स टो माइकल माउस लीवड इन आ माउस हॉल विच मेंस माइकल माउस जो था वो एक माउस हॉल में रहता था वाई डिट ही हाव तो लीव इस हूम इसका मतलब है कि उसने अपना घर क्यों छोड़ दिया था मतलब माइकल के जो फ्रेंड थे वो एक ऐसे इंसान के साथ बिलकुल नहीं रहना चाहते थे कि जो बहुत ही जयादा मैसी था मैसी विच मिंज तो हमें सबको पता है मैसी मतलब गंदा, डिर्टी और आल्स, right? C. What did he find on the ground under an apple tree? विच मेंज कि माइकल जो था उसने क्या फाउंड किया? ग्राउंड के उपर उसने क्या डुंडा? He found ribs juicy apple on the ground under an apple tree विच मेंज उसने वहाँ पे बहुत थी रसीले अच्छे अच्छे, apples डुंडे और वो भी कहाँ पे? ग्राउंड पे जो टी था उसके नीचे Martin Mouse did not want to take Michael to his house, right? जो Martin Mouse था, वो Michael को अपने घर पे नहीं ले जाना चाहता था क्यों? ऐसा तो क्या कर दिया था Michael ने? let's see, Martin Mouse did not want to take Michael to his house because he was untidy and messy अभी हम सब को पता चल चुका है कि Michael कैसा था? he was untidy and messy, वो बहुत ही जादा गंदा था, बहुत ही जादा इदर उदर चीजे रख देता था इसलिए Michael Mouse किसी को भी पसंद नहीं था और इसलिए Martin Mouse ने भी उसको मना कर दिया था कि तुम मेरे साथ मेरे घर पे नहीं आ सकते हो now, E, last what did Michael learn at the end of the story? जो Michael था, उसने end of the story, मतलब हमने भी एस story सुनी Michael Mouse था, उसने इस story में से क्या सिखा था? Michael learned that it is much better to be neat and tidy than to be messy मतलब Michael ने सीखा था कि हम अगर गंदे है, उससे बेटर है कि हम थोड़े से tidy और neat बन जाए क्योंकि messy में तो क्या होता है, हमें कोई पसंद नहीं करता है अगर आप गंदे-गंदे कपड़े पहनोंगे, गंदे-गंदे रहोंगे तो आपको कोई पसंद नहीं करेगा, तो Michael Maus ने भी ये बात सीख ली थी कि गंदे रहने से बेटर है कि हम अच्छे, neat और tidy बन जाए I hope you enjoyed it, thank you